Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हो और खुश हो। देखिए, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनाएंगे। आप देख सकते हैं इसका लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। हमने ये ड्रेस छोटे से कान्हा जी के लिए बनाई है। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है आदि कल्चरल वर्ल्ड 268। साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special dress बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने देखिए येलो और ग्रीन कलर का ऊन ले लिया है और साथ में हमने ये 10 नंबर की क्रोशिया ले ली है। सबसे पहले हम ग्रीन कलर का ऊन लेंगे और देखिए हमें इस तरीके से एक लूप बना लेना है। अब हमें लूप के अंदर क्रोशिया को डालना है और हुक में ऊन को लेकर लूप में से इसको निकाल के यहीं पे खींच के टाइट कर लेना है। फिर हम क्रोशिया में उनको लेकर लूप में से निकालेंगे तो ये एक चेन बन गई। फिर से हम क्रोशिया में उनको लेकर लूप में से निकालेंगे तो ये दूसरी चेन बन गई। ऐसे ही हमें टोटल 15 यानी कि 15 चेन बना के कंप्लीट कर लेनी है। 15 चेन बीन के कंप्लीट करने के बाद अब हम इसको जॉइंट करेंगे। तो देखिए ये जो पहली वाली चेन है ना, इसमें हमें क्रोशिया को डालना है और ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। क्रोशिया में दो फंदे हो गए तो इस वाले फंदे को हम इसमें से निकाल कर ऐसे स्लिप स्टिच लगा के जॉइंट कर लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे एक होल की तरह बन जाएगा। अब हमें दो चेन बनानी है, एक और ये दो। फिर इसके बाद वाली चेन में हमें देखिए क्रोशिया को डालना है और ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। क्रोशिया में दो फंदे हुए तो क्रोशिया में ऊन को लेकर हम दो फंदों से निकाल लेंगे, तो ये सिंगल क्रोशिया बन गई। फिर इसके बाद वाली चेन में भी हम क्रोशिया को डालेंगे, उनको फंसाकर निकालेंगे। दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालेंगे। इसी तरीके से सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है सर्कल में। सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए पूरी लाइन कंप्लीट कर ली। अब लास्ट में हम इसको भी स्लिप स्टिच लगा के ज्वाइंट करेंगे। तो शुरू में जो हमने दो चेन बनाई थी उसकी पहली वाली चेन में हमें देखिए ऐसे क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकाल लेना है। दो फंदे हो गए तो इस वाले फंदे को हम इसमें से निकाल कर इसको यहीं पे ज्वाइंट कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं ये पूरा सर्कल कंप्लीट हो गया है। अब हमें इसमें येलो कलर का ऊन ज्वाइंट करना है। तो देखिए लास्ट में जो एक फंदा बचा हुआ है ना, यहीं पर हमें ऐसे येलो कलर का ऊन यहाँ से देखिए निकाल लेना है। निकालने के बाद हम नॉट लगाकर इसको यहीं पे ज्वाइंट कर लेंगे। हमने इसको नॉट लगा के ज्वाइंट कर लिया। अब ये ग्रीन और येलो कलर का जो ऊन है इसको भी हम आपस में ज्वाइंट कर लेंगे, जिसे कि ग्रीन वाला जो ऊन है ये भी यहीं पे लॉक हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसको भी देखिए नॉट लगा के ज्वाइंट कर लिया है।
अब ये जो ग्रीन कलर का ऊन है इसको हम कट करके यहीं से निकाल देंगे। अब देखिए जहाँ से हमने ये येलो कलर का ऊन ज्वाइंट किया उसी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को फंसाकर निकाल लेंगे। फिर हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। हमने तीन चेन बनाई। अब हमें क्रोशिया में एक बारी ऊन को लपेटना है और इसके बाद वाली चेन में हमें क्रोशिया को डालना है, ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। तीन फंदे हो गए क्रोशिया में, तो हमें क्रोशिया में उनको लेकर सिर्फ दो फंदों से निकालना है। दो फंदे बचे, अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है। तो ये हमने एक डबल क्रोशिया बनाई। फिर से देखिए हम क्रोशिया में उनको लेंगे और इसी चेन में डालेंगे जहाँ से हमने पहले डबल क्रोशिया बनाई है और उनको फंसाकर निकालेंगे। फिर से तीन फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकालेंगे, दो फंदे बचे। अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है। तो इस तरीके से हमने देखिए एक ही चेन में से दो डबल क्रोशिया बना ली। अब इसके बाद वाली चेन में से भी हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो ये एक बार और इसी चेन में से हमने ये दूसरी डबल क्रोशिया भी बना के कंप्लीट कर ली। ऐसे ही हमें हर एक चेन में से दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है और इसके बाद एक लाइन और ऐसे ही बनानी है, यानी कि हमें हर एक चेन में से दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए टोटल दो लाइन बीन के कंप्लीट करनी है। दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए दो लाइन बीन के कंप्लीट कर लिया है। पहली वाली लाइन में भी हमने इसको लास्ट में स्लिप स्टिच लगाया था, अब दूसरी लाइन में भी हम इसको स्लिप स्टिच लगाएंगे। तो शुरू में जो हमने तीन चेन बनाई है इसकी पहली वाली चेन में ऐसे क्रोशिया को डालकर उनको फंसा कर निकालेंगे, दो फंदे हुए। इस वाले फंदे को हम इसमें से निकाल कर ऐसे जॉइंट कर लेंगे। अब हमें फिर से तीन चेन बनानी है और देखिए ऐसे क्रोशिया में उनको लेकर इसके बाद वाली चेन में हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर देखिए इसके बाद वाली चेन में से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये लास्ट इसमें से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए हमने शुरू में जो तीन चेन बनाई थी उसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे, फिर उसके आगे की चार चेन में भी हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाई है। तो अब टोटल पांच चेन में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बना ली। अब छठवीं चेन में हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो देखिए ये एक बार और इसी में से हम एक डबल क्रोशिया और बना लेंगे। फिर इसके आगे की पांच चेन में हमें एक एक बार ही डबल क्रोशिया बनानी है। तो देखिए ये पहली चेन हो गई, ये दूसरी चेन हो गई, ये तीन, ये चार और ये देखिए ये लास्ट में पाँच। तो हमने फिर से पांच चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर ली है। अब छठवीं चेन में हम फिर से दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये एक और ये दो। इसी तरीके से इसके आगे की पांच चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और छठवीं चेन में हम फिर से दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही हम ये पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे और लास्ट में हमें इसको स्लिप स्टिच लगा के जॉइंट कर लेना है। फिर इसके बाद एक लाइन और हमें ऐसे ही बना लेनी है, यानी कि पांच चेन में एक एक बार और छठवीं चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें टोटल दो लाइन बीन के कंप्लीट करनी है। दो लाइन बीन के कंप्लीट करने के बाद अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक करना है। तो हमें देखिए इसको इस तरीके से पहले ढीला कर लेना है, फिर जो बचा हुआ ऊन है इसको हम इसमें डालेंगे और इस तरीके से इसको लॉक कर लेंगे। फिर जो एक्स्ट्रा ऊन है इसको हमें कट करके निकाल देना है। लॉक करने के बाद अब हम इसमें ग्रीन कलर के ऊन से चारों तरफ से फ्रिल बनाएंगे। तो हमें क्या करना है, देखिए ये जो पहली लाइन हमने डबल क्रोशिया बनाते हुए बनाई है उसको छोड़कर दूसरी लाइन जहाँ से शुरू हो रही है वहाँ से हम फ्रिल बनाना शुरू करेंगे। तो पहली लाइन जहाँ पूरी हो रही है देखिए ऐसे हम इसको मोड़ लेंगे। पहली लाइन के बाद हमने इसको ऐसे मोड़ा है, फिर इस तरीके से हम इसमें क्रोशिया को डालेंगे ताकि हम देखिए ऐसे ओपन करने पे इसका शेप ऐसे आएगा। जब हम इसको मोड़ लेंगे तो इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। ऐसे करके मैं आपको फिर से ओपन करके दिखाती हूँ। देखिए जहाँ पे ये पहली लाइन पूरी हो रही है यहीं से हमें इस तरीके से डालना है क्रोशिया को, और जो ग्रीन कलर का ऊन है इसको हम ऐसे इसके अंदर से निकाल लेंगे। फिर हमें नॉट लगाकर इसको यहीं पे जॉइंट करना है। अब हमें देखिए जहाँ से ऊन को जॉइंट किया उसी चेन में हमें फिर से क्रोशिया को डालना है। तो देखिए इस तरीके से हम फिर से डालेंगे क्रोशिया को, ऊन को फंसाकर इसमें से निकाल लेंगे। फिर हमें तीन चेन बनानी है, एक दो और ये तीन, तीन चेन बनाई हमने। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और इसके आगे हम इसको देखिए मोड़ लेंगे। इस तरीके से हमें इसको मोड़ना है। पहली वाली जहाँ ख़त्म हो रही है लाइन वहीं से हम इसको मोड़ेंगे। फिर इसके बाद वाली चेन में ऐसे देखिए हम क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को फंसाकर निकाल लेंगे। ऐसे हमें डबल क्रोशिया बनानी है। फिर इसी में से हम दो डबल क्रोशिया और बनाएंगे। एक ही चेन में से हमें टोटल तीन डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए इस तरीके से। फिर हमें क्रोशिया में उनको लेना है और देखिए इसके बाद वाली जो चेन है ना, यहाँ से हम फिर से क्रोशिया को डालकर उनको फंसा के निकाल के तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे एक ही चेन में से। देखिए ये दो और ये तीन। हम इसको ऐसे मोड़े रहेंगे ना तो हमें डबल क्रोशिया बनाने में आसानी रहेगी। फिर से हम क्रोशिया में उनको लेंगे, इसके बाद वाली चेन में ऐसे देखिए डालेंगे क्रोशिया को और फिर तीन डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे दो हो गई और ये तीन। तो जब हम ओपन करेंगे इसको तो इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से तीन तीन डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरा सर्कल कंप्लीट करना है। तीन तीन डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए पूरी लाइन बीन के कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में हम इसको भी स्लिप स्टिच लगाएंगे। तो शुरू में हमने जो तीन चेन बनाई थी ना, उसकी पहली वाली चेन में हमें क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसा कर निकाल लेना है। दो फंदे हुए तो इस फंदे को हम इसमें से निकाल कर ऐसे स्लिप स्टिच लगाकर ज्वाइन कर लेंगे। अब देखिए ये पूरा सर्कल भी बनके बिल्कुल तैयार है। लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद अब आप देख सकते हैं ड्रेस कंप्लीट हो गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत से new design winter special dress बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.